नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। Welcome to my new vlog. और सुबह के देखे बज गए साढ़े दस और अभी अभी मेरा किचन का काम हुआ है फिनिश, क्योंकि आंटी तो आई नहीं रही तीन दिन से, मेरी रेल बनी पड़ी है। थोड़ी तबीयत भी मेरी ठीक नहीं तीन चार दिन से, लेकिन ठीक हो ना हो तो काम तो करना ही है। और यहाँ बस हमने नाश्ता कर लिया, किचन मैंने समेट दी बिल्कुल, बर्तन वगैरह सब साफ कर दिए और सुबह की जो क्लीनिंग है वो भी हमारी होगी। और बच्चे लग रहे हैं अपनी मस्ती में, नहा धो लिए सारे, होगी तैयार और सारे तैयार हो गए। और रूही पीहू तो रात यहीं पे ही थी, लेकिन कृष्णा रात चला गया था। लेकिन सुबह ही दिन निकलते ही सबसे ये दिन निकलने का वेट कर रहा था और फट से आ लिया सुबह ही। यूँ कह रहे थे भैया कि उठता ही शुरू हो गया था।
मुझे लगा ये इधर ही सो गया था रात को।
इस वो भैया कह रहे हैं कि उठते ही कह रहा था कि मुझे तो वहीं पे ही जाना। और इस ऊँट का क्या कह रही है, कृष्णा भी रात यहीं पे ही था, है ना? इस तो जैसे ही लग रहा था।
मैं लेट होती थी। आज तो मेरी आवाज आई थी, थी मैं पापा के घर जा रहा हूँ।
हाँ हाँ, आवाज आ गई थी आपकी जब आप कह रहे थे पापा डैडी को पापा के पास जाना है, कह रहे थे ना आप डैडी को। <laughs> ऐसा यूं लग रहा कि मम्मा ने सुन लिया। और बस अब मेरा रह गया है काम कपड़ों का। कपड़ों का देखे बहुत सारा ढेर लगा पड़ा, कुछ तो ये पड़े और कुछ पड़े हैं।
अपना जी नया स्टैंड लिया है।
हाँ, और आपकी तबीयत कैसी है अब ये बता दो।
अरे पीछे
<laughs> दवाई ले ली थी?
हाँ, इस टाइम भी पीछे।
अच्छा, अब कैसा लग रहा आपको? ठीक लग रहा? अब नाई नाई तो करी नहीं, मैं इसको मिलाया तो मैंने नहीं सर ना इसके कपड़े यहाँ पे, इसलिए फिर इसके कपड़े भी चेंज नहीं करे। और मस्ती में लग रहा वैसे आज थोड़ा रिलैक्स है, कल ज़्यादा फीवर हुआ इसको। चलो जी खैर लगते हैं काम पे। ये देख कपड़ों का ढेर पूरा लगा पड़ा और अभी तो बाथरूम में भी पड़े आज के, तो ये तो कल के ही है। तो मैं फटाफट लगा दूं मशीन, और मशीन आज कर दी वहाँ पे क्योंकि यहाँ गाड़ी आ गई, फिर यहाँ पे लगाऊं तो जगह नहीं रहती, तो इस वजह से ये इधर कॉर्नर में ही कर दी कुई के ऊपर। हिलने की तो नहीं है, देखियो मुझे तो ऊंची लग रही इधर से। एक पत्थर दो पत्थर क्यों रखे, एक रखते।
ये पैर नीचे जाता
अच्छा तो जी खैर चलो करते हैं काम। अमरूद मांग रही है, अमरूद दे दो काट के।
कल मार तो
आप बोलते हो जी कि सब्जी नहीं खाते, हरी सब्जी नहीं, तो आज मैंने खूब सारी सब्जी ले ली। और ऐसा नहीं है कि हम लेते नहीं सब्जी, देखो वीडियो में हम दिखाते हैं सिर्फ एक टाइम की, और ये तीनों टाइम ही लगभग सब्जी बनती है, तीन नहीं बनेगी तो दो तो जरूर बनती है। तो एक टाइम मैं वैसे सिंपल सब्जी बना लूँ और एक टाइम दाल वगैरह बना लूँ, तो इसलिए आपको पता नहीं चलता।
है। खैर जो भी अब मैंने ले लिया गोभी ली, गाजर ली, लौकी ली, खीरे लिए और शिमला मिर्च भी ली, ये फ्रिज में रखी। और ये लिए है अमरूद और सेब भी लिए। तो बच्चों को दे देंगे काट के, बच्चे मांग रहे हैं अमरूद और सेब खाने के लिए, ये दे दूंगी। और आज ग्रहण भी है तो ये दूध है, दूध उसमें रखने के लिए दे के गई मैं, आती है एक हमारे यहाँ पे, फिर उनको जब शाम को ग्रहण होगा तब उनको दान दिया जाएगा। ये दूध देगी, मैं कहती दूध वगैरह में रख दियो। यार दूध तो मैंने गर्म नहीं करा अभी, उसके पास ही रख दूँ है, फ्रिज में रख दूँ, सारी चीज खाने की है फ्रिज में है। ठीक, क्या खाना तुझे? एप्पल? मुंह नहीं चल रहा पूरी भर की। रुआ भी मारा, रुआ ही है बेचारा। बाय कृष्णा, दवाई दे दी और इसे जाके आज दवाई नहीं दी इसे सुबह ही। हाँ दे दिया। बाय बेटा। और ये हाथ में ही ले लिया जूते, पन्नी में तो ले लेती। बाय। तो मेरे कपड़े वगैरह धुल गए थे और टाइम एक ही बज गया, लेट होगी काफ़ी, काफ़ी सारे कपड़े थे और थक गई बहुत ज़्यादा आज तो मैं। और बस अब मैं बनाने लगी हूँ खाना दोपहर का, और खाने में मैं बनाऊंगी सब्जी मिक्स। मैं सबसे पूछ रही थी कि क्या बनाऊं क्या बनाऊं, कोई कह रहा गोभी बना ले, कोई गाजर, कोई शिमला मिर्च। तो मैंने सोचा चलो सारी मिक्स करके बना दूंगी। तो ये सारी सब्जी मैंने काट ली है, शिमला मिर्च, गोभी, गाजर और आलू। और मटर तो लिए नहीं थे, थे ही नहीं मटर उनके पास भैया के, जब सब्जी ली तो ये मैं बना दूँ। और कन्हैया के फ्रेंड भी आने लग रहे हैं, खा वे भी खाना खाएंगे, तो इसलिए फिर मैंने, वैसे तो मैं एक भी बना देती, तो मैंने सोचा चलो मिक्स करके ही बना देती हूँ। तो बस फटाफट से बना देती हूँ अब सब्जी। और जब तक वे आएंगे डेढ़ बजे तक का टाइम है उनका आने का, और एक बज गया। <laughs> अब तो पता नहीं कुछ मेरी तबीयत ना कई दिन से ढिल्ली सी हो रही है, इस वजह से थकन सी रहती है। थोड़ा सा काम करती हूँ तो यूँ लगे लेट जा, और टाइम भी नहीं मिलता। आजकल दिन भी छोटे हो रहे, ऊपर से आंटी नहीं आ रही, इस वजह से तो थकान सी रहती है बहुत ज़्यादा, बर्डन भी ज़्यादा हो रहा काम का इस वजह से। और यहाँ सब्जी मैंने काट के तैयार कर ली थी। अब इनको कर लूँगी हाफ कुक। जो भी सब्जी काटी है इसमें आप मटर वगैरह या बीन्स जो भी आपके पास सब्जी है और कोई भी इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने आलू, गोभी, गाजर और शिमला मिर्च डाली है। तो गोभी, आलू और गाजर पहले डाल दी, शिमला मिर्च बाद में, जब ये अच्छे से कुक होगी, क्योंकि शिमला मिर्च जल्दी हो जाती है। तो इनको हमें करना है हाफ कुक। और यहाँ देखिए हो चुकी है। और अब इसमें डाल दूँगी शिमला मिर्च भी, मतलब काफ़ी हा कुक होगी तो शिमला मिर्च भी डाल के पाँच मिनट के लिए ढक के रख दूँगी, वो भी अच्छे से कुक हो जाएगी। और जो आलू है ना हमारे, वो बहुत जल्दी कुक हो गए थे। गाजर और गोभी इतनी जल्दी नहीं हुए थे, आलू हो गए थे। तो ये थोड़े अलग अलग तरह के होते हैं ना, कई बार आलू ऐसे होते हैं जो गलते ही नहीं बिल्कुल भी, और कई बार ऐसे होते हैं जो अच्छे मतलब बहुत जल्दी गल जाते हैं, तो वही हुआ। और यहाँ बस फिर मैंने निकाल दिए है फ्राई करके सब्जी सारी जो कुक हो गई थी, तो अब उसमें लगा दूँगी तड़का। तड़के के लिए मैंने दूसरी कढ़ाई ले ली, क्योंकि इसमें तो नीचे लग गई थी सब्जी अच्छे से, तो फिर टेस्ट भी ख़राब हो जाता है इस वजह से। तो इसमें प्याज वगैरह सारी चीज़, जीरा धनिया डाल के भून लिया और फिर जो टमाटर है, टमाटर मैंने चॉप कर लिए थे वो डाल लिए। अब उसमें डाल लिए हैं सारे मसाले जो भी डालने हैं, सूखे मसाले, धनिया, लाल मिर्च, हल्दी, धनिया पाउडर, गरम मसाला जो भी डालने हैं सारे डाल के खूब अच्छी तरीके से टमाटर के अंदर मिक्स कर लिए। और ये ग्रेवी हम तैयार कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा डाल दूँगी पानी, जिससे कि ये अच्छे से टमाटर बिल्कुल मतलब मैश हो जाए जिससे। तो थोड़ी देर रख दूँगी पकने के लिए, एक दो मिनट के लिए, और ये जब तक ऑयल ना छोड़ दे तब तक हम इसको पका लेंगे। और ऑयल देखिए छोड़ दिया है और ग्रेवी हमारी बहुत अच्छी बन के तैयार होगी। अब जो सब्जी हमने कुक की है वो इसमें डाल देंगे। और ये हाफ कुक तो हुई नहीं, थोड़ी ज़्यादा ही होगी। गोभी थोड़ी सी हार्ड लग रही थी इसमें, बाकी आलू तो बहुत ज़्यादा हो गए थे और गाजर भी ठीक थी। तो इसको मैंने लगातार चलाते हुए मिक्स कर लिया इसमें ग्रेवी में, और इसको कम से कम पाँच सात मिनट के लिए खूब अच्छी तरीके से भून लिया है। हाई फ्लेम करके ही भून लिया, जिससे मसाले तो पहले ही टमाटर में भुन गए थे, तो जिससे कि ये मिक्स हो जाए। ऐसे थोड़े से ज़्यादा लग रहे हैं कि आलू ज़्यादा बॉईल हो गया, लेकिन सब्ज़ी बहुत अच्छी बनी थी। भले ही अच्छे से, बस यह कच्ची नहीं रहनी चाहिए, बॉईल तो चाहे हो जाओ। तो ये देखिए सब्ज़ी बहुत अच्छी बन के तैयार होगी, खूब अच्छे से मिक्स होगी जो मसाले डाले थे इसमें। ऊपर से मैंने डाल दिया इसमें पत्ता, हरा ये धनिया पत्ता, और देखिए कितनी अच्छा लुक आ रहा। तो यहाँ बस गुड्डू दे देगी खाना कन्हैया को, और उनके फ्रेंड जो आ, आने थे वो भी आ चुके थे, तो उनका दोनों का लगा दिया गुड्डू ने खाना। तो अब बस उनको दे देगी, मैं फटाफट रोटी बना दूँगी। और दही लस्सी, दही भी लाई हुई थी, लेकिन उन्होंने ना कर दिया था कि दही नहीं खानी, क्योंकि आजकल मौसम ऐसा ही हो रहा, सबको कोल्ड खांसी वगैरह हो रहा। और तो वे भैया कहने लगे जो आए थे तो कि नहीं दही नहीं खानी, तो इसलिए दही नहीं दी। तो बस सिंपल सा ही खाना है आज, मिक्स सब्जी, रोटी और सलाद वगैरह काट दी। और बस फिर मैं रोटी बना दूँगी फटाफट गरम गरम, और गुड्डू दे देगी सबको। तो यहाँ बैठ गए हैं देखिए मैं खाने के लिए। और गुड्डू के पापा का आज व्रत है, क्योंकि ये वीडियो है मंगलवार की, मंगलवार का व्रत रखते हैं गुड्डू के पापा। तो यहाँ वे खा रहे हैं खीरा, गुड्डू ने उनको दे दिया है खीरा काट के, और बस इनको खाना दे दिया कन्हैया को, और इनको जो भैया आए हुए हैं कन्हैया के फ्रेंड, और उनको खीरा दे दिया। तो यहाँ सबका चल रहा है, और इनको देने के बाद बस फिर हम भी खा लेंगे, बच्चे भी दोनों और मैं भी। तो फिर अपना जो किचन का काम है वो समेट लेंगे उसके बाद, क्योंकि काफ़ी सारा काम हो जाता है खाना बनाने के बाद। और आज थोड़ा सा लेट तो हो ही गए, और फिर ये भैया भी थोड़ा लेट ही आए थे इस वजह से।
तो यहाँ शाम का टाइम है। अब शाम के टाइम मैंने इनके लिए बना दिया है दूध, क्योंकि इनका व्रत है तो दिन में भी इन्होंने खीरा ही खाया था और कुछ नहीं खाया था। तो फिर मैंने मैं कहा चलो दूध दे दूँगी, अब चाय तो ये पीते नहीं, और ये काट दूँगी सेब, तो दूध गर्म कर दिया, उसको अच्छे से ठंडा करके दे दूँगी। अपने लिए मैं बनाऊँगी चाय, और यहाँ पहले ठंडा करके पहले मैं दूँगी कान्हा जी को, सेब भी दूँगी और दूध भी दूँगी। कान्हा जी को देने के बाद उसके बाद फिर मैं अपने लिए इनको दे दूँगी और फिर अपने लिए बनाऊँगी चाय। तो चाय भी रख दिया बनने के लिए और इनके लिए दूध भी हो गया। और साथ साथ ही मैंने भैया के लिए बना दी थी, नीरज भैया भी आ गए थे तो उनको भी, वे भी कहने लगे हाँ, मैंने पूछ लिया था भैया चाय पियोगे, कहने लगे मेरे लिए बना लो एक कप। तो साथ साथ मैंने अपने और उनके लिए चाय बना ली। और बस फिर भैया कहने लगे कि रोटी है क्या एक, एक आधे, तो फिर मैंने रोटी भी दे दी उनको, क्योंकि कई बार हो जाता है ऐसा कि भूख लग जाती है और शायद जल्दी खा लिया होगा उन्होंने आज खाना, तो इस वजह से। तो हम फिर हमने चाय वगैरह पी, बैठे काफ़ी देर हो गई थी बात करते करते। और बस उसके बाद फिर मैं लगी हूँ काम पे। तो यहाँ मैं आ गई हूँ कपड़ों की तय करने के लिए, और ईशू को करनी है पढ़ाई। गुड्डू तो ट्यूशन चली गई, लेकिन ईशू कहने लगी कि मम्मा मेरा, मेरा सुन लो, क्योंकि इसका टेस्ट वगैरह चल रहे हैं आजकल बच्चों के। तो फिर मैंने कहा, मैं कहा चलो पहले मैं तेरे को ही कर मतलब पढ़ा देती हूँ, फिर कर लूँगी कपड़ों की तह, क्योंकि बच्चों के लिए टाइम निकालना भी ज़रूरी है। ये नहीं है कि हम काम काम में लगे रहो, बच्चों को भी पढ़ाना ज़रूरी है। तो यहाँ पहले बस मैंने उसका जो पढ़ाई का काम था वो कर दिया, सारा करवा दिया, मतलब जो उसने लर्न किया था वो सुन लिया। फिर मैंने उसको बोल दिया कि लिख के दिखा, जिससे कि अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। तो यहाँ हो चुका है इसका सारा। और अब जो कपड़े हैं वो कर दूँगी तय। और कपड़ों का तो देखिए ढेर आज बहुत सारा लग रहा, मैं बता रही थी ना आपको, मैं कहा काफ़ी सारे कपड़े हो रहे, तो काफ़ी ढेर लग गया था। कुछ प्रेस के मैंने निकाल दिए, मैं रख दिए साइड, देखूँगी टाइम लगेगा तो कर दूँगी, वरना तो फिर प्रेस पे भेज दूँगी। और बस जो बिना प्रेस के थे वो सारे कर दूँगी तय। और यहाँ किसी का फ़ोन भी आ गया था तो मैं वो ही देख रही हूँ किसका आया, तो ईशू ने ला कर दिया कि मम्मा फ़ोन आ रहा आपका, तो मैं वो ही देख रही हूँ, फिर बात करूँगी। और बस इसी तरीके से देखो पूरा दिन कैसे निकल जाता है, पता ही नहीं चलता काम में। हम भाग दौड़ इतनी होती है पूरा दिन बहुत ज़्यादा।
इसी तरीके से पूरा जो रूटीन है वो निकल जाता है। तो जी खैर अब शाम का टाइम है, बस शाम के टाइम की तैयारी करेंगे खाने वाने की और मैं वीडियो का एंड करूँगी यहीं पर। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तो फिर मिलते हैं एक और नई अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।